हेलो फ्रेंड्स, आज मैं कबाड़ से जुगाड़ वाला वीडियो पेश कर रही हूँ। तो इसमें मैंने मंगाया हुआ था कप, तो कप मैं यूज कर रही थी और मैं इसको सोच रही थी मैं इसे फेंक दूँ। तो मेरे मन में एक आइडिया आया कि चलो इससे कुछ बनाया जाए। तो मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ भी शेयर कर दें। आप लोग भी इस तरह से कप खरीदते होंगे और इस तरह का बॉक्स मिलता होगा। तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ को इसे किस किस तरीके से, मैंने इसको कई तरीके से यूज करना आपको बताने वाली हूँ। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो इस आइडिया के लिए एक लाइक हमें ज़रूर कर दीजिएगा। आपके लाइक के ज़रिए आप हमें मोटिवेट करते रहते हैं और अगर आप लाइक करते हैं तो आपका कुछ भी जाने वाला नहीं है और आप हमें मोटिवेट करते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और यूजफुल लगे तो इसे शेयर भी कर दीजिए ताकि और लोगों के भी काम आ सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला तरीका, इसमें मैं मेकअप का सामान रखूँगी क्योंकि इसमें जो होल है ना, जो पार्टीशन है, इसमें ना काफ़ी डीप है। तो अगर कोई भी सामान रखोगे ना तो ये बिल्कुल लुढ़कने वाला नहीं है। तो इस तरह से मैं अपनी सारी सामान को यहाँ सेट कर दूँगी। तो इसके अलावा आप कोई ज्वेलरी है आपके पास तो वो भी आप इसमें सेट कर सकते हो, या कोई मेकअप का सामान है, परफ्यूम है, मतलब जो भी है, छोटा बड़ा सामान जो भी है वो आप इसमें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और ये टूटने वाला भी नहीं है। और अगर इसे डेकोरेट भी करना चाहते हो ना तो बाहर की तरफ कोई पन्नी लगा दीजिए ना तो और अच्छे से डेकोरेट हो जाएगा। तो मैंने इसको डेकोरेट नहीं किया है, बस मैं फेंकने ही जा रही थी तो मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ और फिर बाद में इसको हम देखते रहेंगे, जो भी जैसा डेकोरेट करना होगा तो वो कर लेंगे। तो आप लोग अगर इस तरह से यूज़ करना तो इसे डेकोरेट कर सकते हो, अगर नहीं डेकोरेट करना है तो ऐसे भी यूज कर सकते हो। और ये बहुत बढ़िया वर्क करता है क्योंकि इसकी डीपनेस इतनी अच्छी है कि अच्छे से कोई भी सामान रखो ना तो बड़े अच्छे से सेट हो रही है और इधर उधर ये बिखर नहीं रही है। तो इस तरह से मैंने सारी सामान को इसमें फिक्स कर दिया है और अच्छे से रख दिया है। और इसको जब भी कहीं रखोगे ना तो देखने में भी काफ़ी ऑर्गेनाइज लगेगा। तो I hope इस तरह से भी रखोगे ना बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए मैं आपको अगला आइडिया बताने वाली हूँ। इस सामान को मैं अलग कर देती हूँ और फिर मैं आपको इसका अगला आइडिया शेयर करने वाली हूँ। और वो भी आइडिया इससे बढ़कर भी है, मतलब कोई आइडिया एक से बढ़कर एक है, किसी में कोई कमी नहीं है। जो भी आपको लगे, जिस तरह से आप यूज़ करना चाहो ना उस तरह से आप इसे यूज कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको अगला आइडिया यूज दे देती हूँ। यहाँ पर मेरा सामान निकल आया है और अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि मैं इसे दूसरी तरह से किस तरह से यूज़ करती हूँ। तो इस तरह के ग्लास हम जब खरीद करके लाते हैं ना तो वो कागज़ के गत्ते में हमें मिलते हैं। तो मैंने ख़रीदा हुआ था तो कागज़ का गत्ता था ना तो वो ख़राब हो गया था और मैंने इसको फेंक दिया था और ये मेरे ग्लास ऐसे ही खुले रखे हुए थे। तो अगर आप चाहो तो इस तरह से इन ग्लास को भी इनमें फिक्स कर सकते हो और बड़े अच्छे से ये फिक्स होते जा रहे हैं।
ये देखिए, ऐसा लग रहा है कि ये सेट इन्हीं के लिए ही बना है। इनके जो होल हैं काफ़ी अच्छे हैं और अगर इसको लुढ़का दोगे ना तब भी ये गिरने वाले नहीं हैं। है ना बढ़िया आइडिया? अब इस तरह से आप भी बॉक्स खरीद के लाना तो बिल्कुल मत फेंकिएगा। जो भी आपको रखना है इस तरह से आप ग्लास रख लीजिए या कोई मेकअप का सामान रख लीजिए या और कुछ जो भी आपको सुविधा लगे वो रख सकते हो। तो इसके अलावा मैं आपको एक और तरीका बताने वाली हूँ जो वो भी इससे भी ज़्यादा अच्छा है। तो हमें बताना कमेंट करके आपको कौन सा आइडिया सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से स्टील के ग्लास ले लिए हैं। अब मान लीजिए आपको स्टील के ग्लास रखने हैं तो इनको भी इसमें इस तरह से फंसा दीजिए। ये देखिए, ये भी बड़े अच्छे से इसमें फंसते हुए चले जा रहे हैं, है ना। और पूरे में फंसा दीजिए। तो अभी तो मैंने दो में फंसाया हुआ है, आप इन पूरे सिक्स में ही फंसा दीजिए। और फिर हो सके तो अगर ज़्यादा दिन के लिए आपको रखना है तो इनमें क्लिंग रैप लगा दीजिए, और अगर ज़्यादा दिन के लिए नहीं रखना है तो आप ऐसे रखिए या कोई पेपर पन्नी इसके ऊपर ऐसे ढक दीजिए तो भी सही लगेगा। और अगर ऐसे क्लिंग रैप लगा कर रखना है ज़्यादा दिन के लिए तो क्लिंग रैप भी लगा सकते हो और बढ़िया सुरक्षित बना रहेगा। तो कहाँ मैं इसको कबाड़ में फेंकने वाली थी और कहाँ से कहाँ इसमें कितना अच्छा बनकर आ गया है। तो I hope ये भी tips ज़रूर पसंद आया होगा।
मेरे वीडियो अच्छे लगे तो लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।